ये कट्टा मैं तिजोरी में छिपा देता हूं, राजा बनने में काम आएगा।
राकेश साहब, आप अगर हमारे साथ चलें तो शाकाल साहब आपको खुद ही समझा देंगे।
तुम ये जानना चाहोगे कि तुम्हें यहां इस तरह क्यों लाया गया है? जी। जवाब ये है कि तुम्हें हमारे लिए एक काम करना होगा। काम बहुत मामूली है।
देखो, पिछली बार सीएपीएफ का पेपर जरूरत से ज्यादा ही अतरंगी बन गया था और सोशल मीडिया में काफी ट्रोलिंग भी हुआ था। इसलिए हम चाहते हैं कि सीडीएस का पेपर सेट करो, लेकिन थोड़ा कम अतरंगी सेट करना,
और हम तुम्हारी कला की इज्जत करते हैं।
लेकिन थोड़ा बहुत रैंडम जीके जरूर से पूछना, वरना डर खत्म तो इज्जत खत्म। जैसे कि पिछले चार लोकसभाओं के स्पीकर कौन थे, सबसे पहला ट्रांसजेंडर ओपीडी किस अस्पताल में खुला, और हाँ, हिस्ट्री में बारीक बारीक फैक्ट्स, डिक्शनरी टर्म्स पूछना मत भूलना।
आप समझते हैं कि आप मुझसे कहेंगे और मैं आपके लिए
हम समझते नहीं, जानते हैं।
क्या जानते हैं आप?
यही कि तुम्हें अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत है।
क्या मतलब?
अभी पता लग जाएगा। क्या तुम्हें यह बताने की जरूरत है कि अगर तुमने हमारा काम नहीं किया तो तुम्हारी बीवी का क्या अंजाम होगा?
हाँ? देखिए, आप ऐसा नहीं कर सकते।
तुम हमें नहीं जानते, हम कुछ भी कर सकते हैं।
जैसे कि बिना दस्तावेजों की ठीक से जांच पड़ताल किए किसी को भी विकलांग कोटा दे सकते हैं, जब तक सोशल मीडिया में उसका हंगामा ना हो।
काम तो मैंने आज तक नहीं किया।
आदमी दुनिया में हर काम कभी ना कभी तो पहली बार करता है।
हाँ तो मित्रों, कुछ दिनों पहले UPSC का सीएपीएफ पेपर हमने देखा था कि कैसे अतरंगी सवाल पूछे गए थे जिसमें एक से ज़्यादा जवाब करेक्ट हो सकते हैं। तो उसके मुकाबले इस रविवार जो सीडीएस का पेपर हुआ, कंबाइंड डिफेंस सर्विस, मतलब आर्मी नेवी एयरफोर्स के ऑफिसर्स की भर्ती के लिए, तो उसमें कम अतरंगी पूछा है, स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछा है, एक दो सवाल उम्मीद के बाहर हैं, बाकी ठीक ठाक ही है पेपर। तो मैं आभारी हूँ UPSC के इन प्रोफेसर्स का जिन्होंने ठीक ठाक पेपर बनाया। बहुत बहुत मेहरबानी आपकी। और हम अब इसके अंदर इकोनॉमी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आगे बढ़ने से पहले डिस्क्लेमर, एक तो मैं इसको बहुत तेज़ी से निपटा दूंगा क्योंकि मैं उम्मीद रखता हूं कि आपने बेसिक सिलेबस ख़त्म किया है। ज़्यादातर देखिए जो भी UPSC की सीडीएस तैयारी करता है वो दो जात के लोग होते हैं, एक एकदम हार्डकोर की जिनका सपना है मिलिट्री में ऑफिसर बनने का, तो वो भी ठीक ठाक तैयारी करके बैठे होते हैं, और दूसरे ऐसे जो आईएएस और सीडीएस की पैरेलल तैयारी कर रहे हैं या आईएएस में असफलता के बाद प्लान बी में वो कर रहे हैं, तो ज़्यादातर वहाँ पर मैच्योर क्रीम सीरियस ऑडियंस रहती है। तो मैं उम्मीद करके चलता हूँ पहले से सब पढ़ के बैठे, इसलिए मैं जल्दी से निपटा दूंगा ये वीडियो, सब थियरी समझाने नहीं बैठूंगा। तीसरा, मैं यहाँ पर स्ट्राइक रेट बताता रहूँगा, मतलब कि ये वाला मैंने पढ़ाया था नहीं पढ़ाया था, उसके दो कारण हैं। एक तो अकाउंटेबिलिटी रहे कि जो फी लेके आप पढ़ाते हैं तो उसमें से प्रश्न कुछ आते हैं कि नहीं, और दूसरा ये जो सब नेगेटिव पीआर चलता है मेरे खिलाफ कि तुम्हारे नोट्स काफ़ी लेंदी है, तो भाई सवाल भी ऐसे माइक्रोस्कोपिक जनरल नॉलेज पूछ रहा है वो, तो लंबा ही नोट चलता है अपना। खैर, तो कुल मिलाकर 120 क्वेश्चन, जिसके अंदर से 25 क्वेश्चन ऐसे जो इकोनॉमी, गवर्नमेंट स्कीम और आईआर में ऐसे ऑर्गेनाइजेशन जिनका इकोनॉमी के साथ कुछ निस्बत है, वो हम मिला के देख के करीब ये 25 प्रश्न बनते हैं। अब कोर्स ये डिबेटेबल होता है क्योंकि अगर समझो कोई इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ाने वाले टीचर वो बोले मेरा है, मैं इकोनॉमी पढ़ाता हूँ, मुझे हमेशा ये दिखाना हो कि मेरे सब्जेक्ट से ज़्यादा पूछा जाता है, तो ये चलते रहता है, इस पर आप बहुत लोड ना लें। हाँ, तो ये जो भी प्रश्न है इसके अंदर 15 तो ऐसे हैं जो मेरे नोट्स लेक्चर से सॉल्व हो सकते हैं, दो ऐसे हैं जिसमें 50-50 एलिमिनेशन हो सकता है मेरे नोट्स मटेरियल से, और 8 ऐसे हैं जो मैंने नहीं पढ़ाए थे, वो कुछ ऐसा रैंडम पूछा जिसकी मुझको उम्मीद भी नहीं थी, लेकिन क्योंकि उन्होंने पूछा है तो मैं सब बुक लेता हूँ, स्वीकार करता हूँ और आगे अपने नोट्स को ऐसे ठीक ठीक करता रहूँगा, अपडेट करता रहूँगा। अगले 7 दिनों के लिए आप Unacademy के सारे पेड कोर्सेज कंप्लीटली फ्री देख सकते हैं, paid lectures, notes, power point, mock सब कुछ मुफ्त में देख सकते हैं। ऐसा टीचर्स डे के अवसर पर हमारा ऑफर चल रहा है, लाभ उठाइए, link is in the description. और एक मोबाइल नंबर से केवल एक बार अनलॉक पूरी ज़िंदगी में होता है, तो इसलिए आप ध्यान रखें उसका। खैर, इकोनॉमी आप जानते हैं मैं 6 पिलर में पढ़ाता हूँ, money, banking, finance, insurance, budget, taxation, international trade, sectors of economy, GDP, inflation, pillar 5 infrastructure, pillar 6 human resource development. जो हम आईएएस की बात करते हैं तो ये 6 पिलर में से काम हो जाता है। जब हम ये सीडीएस और सीएपीएफ परीक्षाओं की बात करते हैं तो उसमें एक और 7वां पिलर भी जुड़ता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स, उसमें से वो प्रश्न पूछते हैं, एक दो एक दो सवाल आते रहते हैं। खैर, ये सारे हम सॉल्व करेंगे, ज़्यादातर तो ईजी हैं, कुछ जगह ट्रिकी है, तो वीडियो आप पूरा एंड तक देखना कि वो ट्रिकी सवालों को भी हम कैसे निपटा सकते थे या उसमें क्या सबक लेना है। सबसे पहले पिलर 1 में बात करें तो थोड़ा यूनिक इसलिए कि normally pillar 1 money banking finance insurance में ये bitcoin, digital payment, monetary policy, CRR, repo, इसके सवाल बार बार आते हैं, लेकिन इस बार कुछ नहीं पूछा। इस बार उन्होंने सीधा इंश्योरेंस और यूलिप के बारे में पूछा, जो हम समझते हैं।
यूलिप मतलब unit unit linked insurance policy. ULIP मतलब यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस पॉलिसी। वो ऐसा होता है कि मान लीजिए आप इंश्योरेंस कंपनी में जाइए, डेढ़ लाख रुपए मेरी फीस लो और मुझे जीवन बीमा दे दो जो भी पाँच करोड़ का। अब ये जो यूलिप होते हैं उसमें बात ऐसी है कि कुछ पैसा आपका शेयर मार्केट में इन्वेस्ट होता है और कुछ माना जाता है कि वो इंश्योरेंस के लिए आपका गया। तो आपके पास अलग अलग ऑप्शन रहते हैं कि मैं उसे कैसे फाइन ट्यून करूँ। ऑप्शन ए कि मैं जो पैसा दे रहा हूँ उसमें से एटी परसेंट आप शेयर मार्केट में लगा दो और ट्वेंटी परसेंट को इंश्योरेंस वाले कंपोनेंट में रखना कि मैं मर जाऊँ तो मेरी फैमिली को उसके इतना जो भी पाँच गुना दस गुना मिल जाना चाहिए। ऑप्शन भी आपको दिया जाए कि अच्छा शेयर मार्केट में दस टका इन्वेस्टमेंट करो, नाइन्टी परसेंट इंश्योरेंस में रखो। तो ज़्यादातर लोग क्या प्रीफर करेंगे ऑप्शन ए, क्योंकि वो हमेशा चाहेंगे कि मैं जब तक जिंदा हूँ तो मेरी वेल्थ अक्यूमुलेट होती रहे और मैं उसको देख सकूँ। मैं मर गया और मेरी फैमिली को दस बीस करोड़ रुपए मिल जाएंगे पर मैं तो देखने रहूँगा नहीं, राइट। तो अगर यूलिप टाइप का किया जाए कि आपको पैसा देना और दो डिब्बों में रखना है, थोड़ा शेयर मार्केट में थोड़ा इंश्योरेंस का बाद जो मरने के बाद आएगा, तो स्वाभाविक है शेयर मार्केट वाली साइड पे पब्लिक ज़्यादा रखेगी। बट इसमें तकलीफ क्या होगी, अगर आप ये ऑप्शन ए चुनते हैं तो फिर जब आपकी मृत्यु होती है तो फिर आपके परिवार को बहुत तकलीफ हो जाएगी, क्योंकि आपने इंश्योरेंस वाले डब्बे में कम पैसे रखे थे। तो हो सकता है आपको सिर्फ बीस लाख रुपए ही मिले मरने के बाद आपकी फैमिली को, और उससे तो पूरी ज़िंदगी चल नहीं सकती जितनी महंगाई बढ़ रही है। तो ये जो आपका हो गया कि मेरे जीवन का इतना मूल्य था, मान लो एक करोड़, लेकिन मैं बस बीस लाख का इंश्योरेंस करके मर गया, तो ये हुआ फाइनेंसिंग गैप या इंश्योरेंस गैप। और इसका कारण कौन जिम्मेदार है? आप खुद थे, क्योंकि आपने ऐसा सेविंग्स प्रोडक्ट लिया था जिसके अंदर आपने मतलब शेयर मार्केट इन्वेस्टमेंट सेविंग में ज़्यादा गया और इंश्योरेंस वाले में कम गया, ऐसा आपने यूलिप यूलिप प्रोडक्ट चूज़ किया था। इसके बारे में पिछले साल के इकोनॉमिक सर्वे में बात थी कि hence household remain expose to significant financing gap in event of premature death of primary bread winner because most of the life insurance are sold in India are savings linked with just a small protection component. ये वाली चीज़ मैंने अपने लेक्चर या हैंडआउट में कवर नहीं की थी। उसका कारण ये है कि जब हम PYQ देखते हैं UPSC के I S O, C D S वगैरह, यूजुअली इंश्योरेंस वाले सेगमेंट में वो क्या पूछते हैं, स्कीम्स के बारे में पूछते हैं या एक एक लाइन का जनरल नॉलेज पूछते हैं कि ये वाला इंश्योरेंस प्रोडक्ट कैसा होगा। जैसे कि साइबर इंश्योरेंस आपने लिया और आपका कंप्यूटर कोई हथौड़ा मार के तोड़ देता है तो आपको पैसा मिलेगा कि नहीं वगैरह। अब इतनी जो बारीक और रिफाइंड एनालिसिस है वो पूछने का रिवाज नहीं है, तो मैं ज़बरदस्ती का थोपता नहीं लोगों पे और अपना हैंडआउट लंबा हो जाए, तो मैंने नहीं पढ़ा था, मैं कबूल करता हूँ, लेकिन इन्होंने पूछा। दूसरा एक कंसेप्ट है नॉस्ट्रो वॉस्ट्रो, वो ऐसी है कि हमारी इच्छा है रशिया से ऑयल इंपोर्ट करे लेकिन रुपये में पेमेंट करे, तो हम रशिया के ऑयल सेलर को कहेंगे भाई तुम रशिया की बैंक में खाता खोलो, उस रशियन बैंक को बोलेंगे भारत की कोई बैंक में खाता खोलो रुपये वाला और उसमें हम ये पेमेंट करते रहेंगे। तो ऐसे नॉस्ट्रो वॉस्ट्रो अकाउंट होते हैं। इसमें हो क्या रहा है, भारत का एसबीआई जो भारत का बैंक है वो रशिया की बैंक के लिए अकाउंट संभाल रहा है और उसमें रुपये में पेमेंट ले रहा है। अब ये दो स्टेटमेंट जो हमने जाने, एक तो नॉस्ट्रो वॉस्ट्रो जो कि मैं बार बार पढ़ा चुका हूँ अलग अलग वीडियो में, फ्री में भी पेड में भी। और दूसरा हमने पढ़ा इंश्योरेंस के बारे में, इंश्योरेंस डेंसिटी और सेविंग लिंक्ड ये होता है। वीडियो पॉज करके देखना, इसका जवाब है दोनों करेक्ट हैं। हालांकि मैं इसका क्रेडिट क्लेम नहीं कर रहा, फिफ्टी फिफ्टी कर रहा हूँ क्योंकि आधा ही मैंने पढ़ा था, इंश्योरेंस वाला नहीं पढ़ा। वीडियो पॉज करके आप सुकून से देखिए। थ्री टू वन, आगे बढ़ते हैं। तो पिलर वन के अंदर से ये सिर्फ एक सवाल है। अभी आते हैं पिलर टू बजट टैक्सेशन में, उसमें कुछ ईजी थी, एक आध दो रैंडम कुछ था। हाँ, तो budget taxation over second pillar of economy. देखिए, जब भी ये फाइनेंस कमीशन यानी कि वित्त आयोग बनता है, उसका काम क्या है कि यूनियन गवर्नमेंट ने टैक्स में जितना पैसा कलेक्ट किया उसमें से स्टेट्स को कुछ पैसा वो दे, कितना, तो फोर्टी वन परसेंट अभी तो देने की बात है। और ऐसा पंद्रहवा वित्त आयोग था, वो एन के सिंह चेयरमैन थे, अभी सोलहवां बना, अरविंद पनागरिया हैं उसके चेयरमैन वगैरह। अब आप समझो, जब भी ऐसा पैसा जो नीचे शेयर करना है, टैक्स का पैसा शेयर किया जाएगा, हाँ। सरचार्ज का पैसा शेयर किया जाएगा, नहीं। सेस का पैसा शेयर करेंगे, नहीं, तो नहीं देते। तो अगर आप आपको इधर क्या है MCQ पूछा है कि इनमें से कौन सी चीज़ फाइनेंस कमीशन नीचे स्टेट्स को नहीं दे सकता, तो इनकम टैक्स दे सकता है, कॉर्पोरेशन कॉर्पोरेट प्रॉफिट टैक्स दे सकता है, एक्साइज ड्यूटी में से हिस्सा दे सकता है, सरचार्ज और सेस का नहीं दे सकता, तो दिस इज रॉन्ग, और हमको रॉन्ग स्टेटमेंट पूछा है। ये भी बार बार मैंने पढ़ा है, हर बार की बजट फ्री सीरीज में भी पढ़ाता हूँ, तो इट इज़ डन. मतलब जो विन ट्वेंटी थ्री वगैरह वाली हुई उसको देखना। अभी जुलाई में जो बजट आया था उसको तो दस बारह मिनट में ही निपटा दिया, क्योंकि समझो mid of the year budget आए तो अपनी नेक्स्ट I S exam तो मई महीने में है ना, तो उससे पहले फरवरी दो हज़ार पच्चीस में एक और बजट मुझे पढ़ाना, इसलिए इधर जल्दी निपटा दिया। बट अदरवाइज वो सीरीज़ तो कंप्लीट हुई थी, पुराने आप फुल लेंथ वाले वीडियो देखें। फिर एक प्रश्न है कि इनमें से कौन सी चीज़ में सरकार का सबसे ज़्यादा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जाता है। इसका जवाब मैं बिना ऑप्शन देखे आपको बोल सकता हूँ, इंटरेस्ट पेमेंट। और ये हम बार बार पढ़ भी चुके हैं, जो, जो भी सीरीज चली अपनी फ्री और पेड दोनों। क्योंकि आप समझो सैलरी में पैसा जाएगा, करेक्ट है, हाईवे में पैसा जाएगा, डिफेंस में जाएगा, लेकिन सरकार ने पुराने लोन ही इतने ले के रखे हैं कि उसका ब्याज चुकाना उसमें ही लगभग दस ग्यारह लाख तो चले जाते हैं। So answer is which of this is the highest revenue expenditure, so answer is B. Video pause करके और ऑप्शन पर लेना। फिर एक प्रश्न, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स क्या है, ये बार बार चर्चा में रहा था क्योंकि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला गया था। और ये क्या है, पेरिस में बैठी एक संस्था है जिसका काम क्या है, मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंस से लड़ना। तो आसान सवाल है, हर एक कोचिंग वाले ने तो कवर किया है, मैं भी क्रेडिट क्लेम करता हूँ, आंसर इज सी. फिर एक संस्था बनी मित्रों एन आर ए। अभी आप देखते क्या होता है कि एस एस सी का पेपर हो, बैंक का अलग पेपर हो, यू भारत सरकार ने ऐसा सोचा कि ऐसी जो भी group B, group B, group B, group C वगैरह परीक्षाएं हो रही हैं उनकी कंबाइंड कंप्यूटर टेस्ट लेते हैं और उसका स्कोर वैलिड रहे और साल में वो दूसरी बार यूज़ कर सके, ऐसा कुछ सब खेल करना था उनको। क्रियान्वित पूरी तरह से होना अभी हालांकि बाकी है, लेकिन ऐसा कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट सेट करने की बात थी। ये जो संस्था है ये 2020 में बनी थी, तो उस हिसाब से इसका आंसर बनता है ये। वीडियो पॉज करके बाकी आप देख लेना ऑप्शन गलत क्यों और कैसे। ये चीज़ भी मैंने बजट टैक्सेशन में पढ़ी थी, इसलिए क्योंकि बजट के साथ हम पढ़ते हैं पे कमीशन, और पे कमीशन के साथ जुड़ा कि ये और रिक्रूटमेंट में कई नए आयाम हो रहे हैं। सरकार की इंडिया ईयरबुक में भी दिया है 2023 के अंदर भी और 2024 में। देखिए ये दो जो ईयरबुक निकली सरकार की, इसमें फ़र्क क्या है। 2024 में इन्होंने सोचा कि थोड़ा कॉम्प्रेस कर देते हैं, कॉम्प्रेस करने के चक्कर में कुछ जगह पर फैक्ट्स उन्होंने ऑमिट कर दिए। भगवान की मेहरबानी है कि ये वाला जो एनआरए का पूछा, नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी, उसको हम दोनों ही किताबों से सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन आगे हम कुछ ऐसे प्रश्न देखेंगे कि जो 2023 की बुक से सॉल्व हो सकते हैं, 24 से नहीं हो सकते, क्योंकि 24 में उन्होंने उसको ऑमिट कर दिया था पेज बचाने के लिए। खैर आगे बढ़ते हैं। तो पिलर टू बजट टैक्सेशन में सरचार्ज, एफएटीएफ, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के बारे में पूछा। अभी चलते हैं पिलर थ्री में, यानी import export, FDI, world trade organisation वगैरह। कुछ तो बेझक सिंपल क्लासिफिकेशन पूछा, बैलेंस ऑफ पेमेंट का एक क्लासिफिकेशन है, ये मैं बार बार पढ़ा चुका हूँ, तो वीडियो पॉज करके देख लेना। अब उसमें से पूछा कि कैपिटल अकाउंट में कौन सा नहीं होता, तो देखिए एफडीआई तो होता है, बोरोइंग भी होता है, तो इनविजिबल तो पक्का नहीं होता है। सो, क्योंकि इनविजिबल जो चीज़ है, देखिए करंट अकाउंट और उसके अंदर इनविजिबल के अंदर आता है इंटरेस्ट, प्रॉफिट, ट्रांसफर, रेमिटेंस वगैरह। Anyway, so answer should be C, it is not part of the capital account. External assistance वाला थोड़ा ट्रिकी है या डिबेटेबल है, क्योंकि वो भी अगर गिफ्ट या डोनेशन के रूप में आप समझो तो वो भी आ जाएगा करंट अकाउंट में। हालांकि अब आंसर क्या है तो हम देखें, पर इनविजिबल शब्द जब तक है तो पहले लाइट उस पर अपनी जानी चाहिए। बीच में भारत सरकार ने एक टेपा नाम का अग्रीमेंट किया था, वो ग्रुपिंग के अंदर नॉर्वे, स्विट्जरलैंड, लिechtenstein, आइसलैंड थे, तो मतलब इंग्लैंड नहीं था। हाँ, तो वही पूछा है विच इज़ नॉट मेंबर, तो ये भी हमने पढ़ा था, लेक्चर में हुआ था। वीडियो पॉज करके देख लेना ऑप्शंस। फिर पूछा SCO, Shanghai cooperation organisation, तो उसके अंदर आप समझो मेंबर्स नौ हैं, Russia, China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, फिर इंडिया, पाकिस्तान मेरे ख्याल से 2017 में ज्वाइन हुए, फिर ईरान बाद में हुआ, तो नौ मेंबर हैं, तेरह तो नहीं है, बराबर। तो उस हिसाब से थर्ड स्टेटमेंट इज रॉन्ग, तो एलिमिनेट करके हम कुछ आगे बढ़ सकते हैं। बाकी दो स्टेटमेंट ऐसे मैंने वो नहीं पढ़ाए थे, लेकिन फिफ्टी फिफ्टी तो फिर भी हो सकता था। मैंने आपको याद कराया, फिर से याद कराता हूँ, सात दिन कंप्लीटली सारे पेड कोर्सेज, सारा मटेरियल, नोट्स, मॉक्स सब कुछ आप कर सकते हैं Unacademy का। टीचर्स डे का ऑफर चल रहा है, तो इसका फ़ायदा उठाइए, link is in the description. कुछ लोग कहते हैं वो बराबर है, अपन फिर तुम्हारे वीडियो कहाँ से देखेंगे, मटेरियल कहाँ से डाउनलोड करें। तो एक बार आपने जब ये ऑफर एक्टिवेट किया लिंक में से, उसके बाद आप मेरी प्रोफाइल पे जाना Unacademy dot com slash at Mrunal dot O R G, उसमें कोर्सेज, उसके अंदर लेटेस्ट, तो अभी लेटेस्ट मेरा चला है पी सी बी ट्वेल्व जो पंद्रह अगस्त से मैंने चालू किया Prelims 2025 की इकोनॉमी की तैयारी के लिए। तो अभी तीन हफ्ते के क्लासेस हुए हैं, not too late to join. तो पहले तो रिकॉर्डेड जितने वो ख़त्म कर लो और फिर आगे लाइव होंगे उसको भी देखते रहो, सात दिन तक आपका सब कुछ एक्सेस है। और वहाँ पर भी हैंड आउट डाउनलोड करने के लिए आप अपडेट वाले बटन पे क्लिक करना कोर्स पेज पे जाके, तो राइट हैंड से साइड बार खुलती है, उधर से सब माल डाउनलोड कर सकते हैं। मोबाइल ऐप से अगर आप देखें तो मोबाइल ऐप में मेरी प्रोफाइल को देखना Unacademy में जाके, Mrunal Patel, courses latest P C B twelve, bell icon दबाना तो पीडीएफ फाइल उसमें आपको सारी मिल जाएगी। और पीडीएफ फाइल उसमें थ्री डॉट्स टॉप सेक्शन में होते हैं, उसको क्लिक करो तो डाउनलोड का ऑप्शन आता है और लाइव लेक्चर भी देख सकते हैं। और Unacademy का मॉडल नेटफ्लिक्स जैसा है कि ये सिर्फ एक कोर्स नहीं, ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, हिस्ट्री, पॉलिटी, सारे टीचरों के सारे कोर्सेज आपके अनलॉक हो गए। बाईलिंगुअल में मंजिल बैच है, इंग्लिश में लिबर्टी, हिंदी में लक्ष्य, और ये सब कुछ इधर से उधर आप देख सकते हैं, नेटफ्लिक्स जैसा है, अलग कोई पैसा नहीं। तो सात दिन का ट्रायल अनलॉक हुआ तो सबके लिए अनलॉक हो गया। हाँ, तो पिलर थ्री इंटरनेशनल ट्रेड में क्या टेपा, एस सी और क्लासिफिकेशन पूछा। अभी पिलर फोर सेक्टर्स के अंदर थोड़े ट्रिकी क्वेश्चन आएंगे। कुछ तो आसान है कि आत्मनिर्भर भारत जो किया गया उसमें क्या है, मैन्युफैक्चरिंग भी बढ़ाना है, एक्सपोर्ट बढ़ाना है, और एफडीआई भारत की डोमेस्टिक कंपनियों में आए वो भी हम चाहते हैं। फॉर एग्जांपल डिफेंस मिलिट्री के अंदर एफडीआई बढ़ाया था ताकि भारत में बंदूक मिसाइल वाली कंपनियों में और प्रोडक्शन बढ़े। So both answers are correct, this was covered in hand out. अब ट्रिकी क्वेश्चन आएगा, अभी आप गौर करें। देखिए, जब हम कहते हैं नेशनल इनकम, तो बेसिकली एनसीईआरटी का नेशनल इनकम अकाउंटिंग नाम का चैप्टर है। कुल मिलाकर घूम फिर के बात आती है जीडीपी। ऑफकोर्स नेशनल इनकम उसके आगे का कंसेप्ट है, पर समझो वहां तक तो वो शिखर स्थान तक हमको पहुंचाता है। So whenever we talk about national income we start from GDP. अब मान लीजिए भारत सरकार एक गरीब महिला को चेक देती है, इसको हम कहेंगे ट्रांसफर पेमेंट। तो क्या इसे हम जीडीपी में काउंट कर सकते हैं? जवाब है नहीं, क्योंकि जीडीपी का मतलब क्या है, it is the market value of all the goods and services produced in India in a single year. एक साल में भारत में जितनी वस्तु और सेवा का उत्पादन हुआ उसको हम जीडीपी यानी सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं। तो इधर ये गरीब महिला ने कुछ गुड्स एंड सर्विसेज बनाए नहीं है, बेचे नहीं है, उसको सीधा दान में, सहायता में पैसा मिला है। So it is not counted in GDP because it is not produce any. तो ये समझो दो हज़ार रुपये गए, वो जीडीपी नहीं है, but it will be counted in her personal income, yes, क्योंकि उसको पैसा तो मिला जो उसकी अब आय हो गई जिससे वो कुछ खरीदी कर सकती है। अब क्या वो कंजम्पशन करेगी यानी सी, या वो सेविंग्स करेगी कि दो हज़ार रुपये मैं बचा के रखती हूँ, वो तो उस पर निर्भर है ना। तो जीडीपी पर इसकी असर हमको नापना मुश्किल हो जाएगा।
इसलिए जीडीपी की फॉर्मूला मैं बार बार पढ़ा चुका हूँ, मैराथन नाम का सर्च करना इधर अपने अनस्टॉपेबल चैनल पे आपको पूरी सीरीज मिलेगी। जीडीपी की एक फॉर्मूला है consumption plus investment plus government expenditure plus export minus import, C I G X M equal GDP. तो ये जो ट्रांसफर में दो हज़ार रुपये दिए ना, तो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर नहीं है, क्योंकि ये ट्रांसफर हो रहा है, सामने महिला ने कुछ गुड सर्विसेज बनाई नहीं थे। तो आप समझो कि अगर सरकार ऐसा ट्रांसफर करेगी पैसा, तो एक तो जीडीपी में काउंट नहीं होगा, और आप कहें नहीं नहीं भाई वो तो कंजम्पशन बढ़ जाएगा ना, पर कितना बढ़ेगा उसका हम पक्का नहीं बोल सकते, क्योंकि वो महिला सेव भी कर सकती थी पैसा। हाउएवर मान लीजिए सरकार ने डायरेक्टली गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर के नाम पे मान लो कि नया कोई टेबल कुर्सी बाजार से खरीद लिया या किसानों से मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे अनाज खरीद लिया, तो तो डेफिनेटली जीडीपी या नेशनल इनकम बढ़ा है ऐसा हम बोल सकते हैं, क्योंकि वो सब तो प्रोडक्शन हुआ था और सरकार ने खरीदा था। So remember, government expenditure will improve GDP, correct. Government transfer will improve GDP, तो वो can not be said with confidence, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। एक्सपेंडिचर से बढ़ेगा, ट्रांसफर से बढ़ेगा कि नहीं हम पक्का बोल नहीं सकते। अब इस तर्ज पे ये एक स्टेटमेंट है, वीडियो पॉज करके इंग्लिश हिंदी सुकून से पढ़ो, और ये स्टेटमेंट रॉन्ग है क्योंकि मैंने जो आपको बताया उस हिसाब से ये अभी रॉन्ग होगा। थ्री टू वन, तो ट्रिकी स्टेटमेंट है, बट ये एक स्टेटमेंट पूछा, अभी दूसरा पढ़ते हैं फिर पूरा MCQ देखते हैं। दूसरा, मान लीजिए सरकार अपना खर्चा बढ़ाना चाहती है कि गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर बढ़ाते हैं ये उम्मीद में कि हमारा जीडीपी भी बढ़ जाएगा, क्योंकि फॉर्मूला के हिसाब से वो बढ़ना चाहिए। लेकिन मान लीजिए मनी सप्लाई को नहीं बढ़ाया जाता, पैसा जितना है सिस्टम में उतना ही रहे, आरबीआई नया पैसा छाप के ना दे, आरबीआई कोई ऐसा खेल ना करे ताकि मनी सप्लाई बढ़े, कुछ ना हो, ना सीआरआर कम करे ना रेपो आसान करे, तो फिर क्या होगा? गवर्नमेंट को एक्सपेंडिचर बढ़ाना है, आरबीआई पैसा नहीं बढ़ा रहा है, तो सरकार ने क्या करना पड़े, दो ऑप्शन होंगे। ऑप्शन ए, जनता से इनकम टैक्स जीएसटी ज़्यादा मांगना चालू करे। अब इससे होगा ये पैसा आएगा तो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर तो बढ़ेगा, लेकिन आप समझो कंजम्पशन कम हो जाएगा, क्योंकि जनता के पास पैसा कम बचेगा ना, डिस्पोजेबल इनकम, क्योंकि इनकम टैक्स में पैसा सरकार ले गई, सरकार जीएसटी बढ़ाएगी तो जनता के लिए टीवी फ्रिज महंगा हो जाएगा तो खरीदेंगे नहीं या पोस्टपोन कर देंगे अपनी खरीदी का डिसीजन। तो अब आप क्या पक्का बोल सकते हैं कि गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर बढ़ाया, मनी सप्लाई तो नहीं बढ़ा है, तो क्या आप बोल सकते हैं जीडीपी बढ़ेगा? पक्का नहीं बोल सकते, क्योंकि उसके लिए सरकार ने टैक्स बढ़ाया होगा तो कंजम्पशन डाउन होगा, तो प्लस माइनस नेगेटिव जीरो भी हो जाए, नो नो इफेक्ट में भी सीन। सिमिलरली मान लीजिए गवर्नमेंट के नए नए इलेक्शन आ रहे हैं तो टैक्स तो नहीं बढ़ाना है, लेकिन हम मार्केट से पैसा ज़्यादा लोन में लेते हैं, अगर ऐसा होगा तो समझो मार्केट के पास, मतलब शेयर मार्केट के पास, बॉन्ड मार्केट के पास, इन्वेस्टर के पास लोन में देने के लिए सौ रुपये, बिजनेसमैन कहे मुझको चाहिए, सरकार कहे मुझको चाहिए। आप जानते हैं क्योंकि सरकार का रिस्क कम होता है और जिसको कम रिस्क वाला इन्वेस्टर है, जिसको रिस्क कम लेना है, he will prefer to go there. दूसरा, बहुत सारी सरकारी कंपनियां, इंश्योरेंस कंपनी, बैंकिंग कंपनी, उन पे तो गवर्नमेंट प्रेशर भी डाल सकती है कि तुम हमारे ही बॉन्ड्स में ही इन्वेस्ट करो, भले अदानी अंबानी या टाटा आपको ज़्यादा इंटरेस्ट ऑफर करें तो भी वहाँ पर निवेश मत करना। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा कि बिजनेसमैन का इन्वेस्टमेंट वाला जो पिलर है वो डाउन हो जाएगा, जिसको हम कहते हैं crowding out effect. Crowding out कहाँ से? मान लीजिए लोन लेने के लिए भीड़ लगी थी तो सरकार ने आके धक्का मार मार के ये सब टाटा अंबानी को भगा दिया कि हम ही सारा पैसा मार्केट से लोन में लेंगे। So again in this case कि गवर्नमेंट स्पेंडिंग बढ़ती है बाय बोरोइंग मनी, उधारी लेकर, तो क्या जीडीपी बढ़ेगा? हम पक्का नहीं बोल सकते, क्योंकि इस तरफ जी बढ़ जाएगा लेकिन सामने I for investment by businessman वो कम हो सकता है, तो प्लस माइनस क्या इफेक्ट होगा नेट हम बोल नहीं सकते। अब इस पे से ये स्टेटमेंट पूछा सेकंड वाला, वीडियो पॉज करके देखना, थ्री टू वन। हाँ तो बराबर है कि अगर एक्सपांशन ऑफ मनी नहीं होता, मतलब आरबीआई सीआरआर कम ना करे, एसएलआर कम ना करे, रेपो कम ना करे, ऐसा कुछ ना करे, और सिर्फ सरकार कहे कि नहीं हमें सी आई जी एक्स एम के अंदर जी को बढ़ा देना है, देन इट इज़ लाइकली कि सी और आई कम हो जाएंगे, तो जीडीपी इंक्रीज होगा कि नहीं हम पक्का बोल नहीं सकते, या less likely to have impact on income. यहाँ पर इनकम समझो नेशनल इनकम के संदर्भ में पूछा है, तो यानी कि जीडीपी की बात हो रही है। अब वीडियो पॉज करके ये दोनों जो स्टेटमेंट अभी हमने पढ़े उसको आप कंबाइन करके इसको इंटरप्रेट करें। This was the question asked. Three two one, okay. इसके अंदर मैंने जो कंसेप्ट पढ़ा है उसको बहुत दिमाग लगा लगा के सॉल्व करो तो हो तो सकता है, पर मैं पूरा क्रेडिट उसमें क्लेम नहीं करूँगा। रियल लाइफ में ये पॉसिबल नहीं है। आप एक सौ बीस सवाल सॉल्व करें सीडीएस के, जितना स्ट्रेस होता है, जितनी टाइम लिमिट होती है। सो मैक्सिमम आई विल के क्लेम फिफ्टी फिफ्टी की जो ट्रांसफ़र वाला है उसको तो लोग लॉजिक से एलिमिनेट कर सकते थे। आगे बढ़ते, मैंने आपको लगभग दो से तीन बार इसी अनस्टॉपेबल चैनल पे बताया है कि भाई जो इन्फ्लेशन होता है वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काउंट होता है कि पिछले वर्ष के मुकाबले कितना था। तो अगर ईयर वन में सौ रुपये भाव चल रहा था, ईयर टू में एक सौ दस और ईयर थ्री में एक सौ बत्तीस, तो आप ये नहीं बोल सकते कि ईयर वन के मुकाबले ईयर थ्री के अंदर थर्टी टू परसेंट इंक्रीज है, तो ऐसा इन्फ्लेशन नहीं होता। इन्फ्लेशन आपको पिछले साल के मुकाबले काउंट कैलकुलेट करना पड़े। तो उस तर्ज पे समझो ईयर टू में एक सौ दस रुपये भाव था, ईयर थ्री में एक सौ बत्तीस हो गया, तो इधर से इधर ये कितना बढ़ा है, तो उतना सी सेट आपको पता है, one thirty two minus one ten divide by one ten times hundred, तो जवाब जो भी आए सपोज बीस परसेंट।
बस तो यही UPSC ने पूछा इस वाली सीडीएस परीक्षा में। तो आपको रकम उन्होंने बदली है तो मैथ्स का तो कोई ऐसा स्क्रीनशॉट दिखा नहीं सकता कि सेम टू सेम रकम का मैंने भी दाखिला गिनवाया था, बट हमने वो सिद्धांत और कैलकुलेशन समझी थी। So I claim full credit. और ये मैंने समझा उससे पहले भी। देखिए UPSC की जो सीडीएस एग्जाम है साल में दो बार ली जाती है, वन एंड टू। तो जो पिछली एग्ज़ाम ली थी उन्होंने में उन्होंने यही चीज़ पूछी थी, खाली रकम अलग थी कि वन ट्वेंटी वन की जगह वन मतलब वन थर्टी टू अभी पूछा, लास्ट टाइम जो पूछा था वन ट्वेंटी वन, तब भी मैंने मीम बना के सब दिया था आपको। तो हाँ वो तो हमने पढ़, तो आपको पुराने भी पेपर सॉल्व करने चाहिए सीडीएस वगैरह परीक्षाओं के। सीडीएस, सीएपीएफ, ये परीक्षाएँ ऐसी हैं कि अगर आप UPSC आईएएस की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बाद इसको मैनेज करना काफ़ी आसान है। शर्त ये है कि आप पुराने पेपर टॉपिक वाइज देखो, अमेज़ॉन पे जाओ, ये दिशा पब्लिकेशन, अरिहंत पब्लिकेशन वगैरह बहुत सारे लोगों ने निकाले, जो भी सस्ता आपको मिले ले लो, उसमें से आप सॉल्व करिए और उस हिसाब से थोड़ा अपना पढ़ाई में थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। जैसे ये जो सीडीएस पेपर होता है उसमें क्लास इलेवन ट्वेल्व का फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ज़्यादा पूछते हैं जो आईएएस में नहीं पूछते। यहाँ पर माइक्रो इकोनॉमिक्स पूछते हैं जो आईएएस में पिछले तेरह चौदह साल में सिर्फ दो बार ही पूछा। यहाँ पर जो general knowledge, person in news, geography, उसके अंदर भी जो फिजिकल ज्योग्राफी पूछी जाती है। So accordingly you tune up your preparation, then it is मतलब मैनेजेबल की जो सिंसियर व्यक्ति है जो आईएएस की तैयारी करके बैठा है उसके लिए सीडीएस सीएपीएफ करना कोई बड़ी बात नहीं है। खैर आगे बढ़ते हैं, pillar five infrastructure, then pillar six and micro economics, तीन चीज़ बचती। इंफ्रास्ट्रक्चर में ईपीएफओ के भी बारे में कुछ मैंने कंटेंट वीडियो बनाए थे, तब भी मैं बोल चुका था। उसके बाद सीएपीएफ के पेपर है तब भी मैं बोल चुका हूँ कि एनसीईआरटी की ये जो भी क्लास इलेवन या ट्वेल्व की ह्यूमन ज्योग्राफी की किताब है जिसमें पूरी दुनिया में इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या हो रही है, उसको आप नेग्लेक्ट ना करें, ना करें, ना करें। एक बार कुछ वहाँ से फार्म ट्रक फार्मिंग के बारे में पूछा, दूसरी बार कुछ और पूछा पॉट्स के बारे में। अगेन अभी की सीडीएस में पूछा पॉट ऑफ कॉल तो सिंगापुर है, आंट्रपोर तो वो भी सिंगापुर है, नेवल पोर्ट करवार है वगैरह, उन्होंने सब दिया है। अब उस हिसाब से पूछा कौन से पॉट का कौन सा टाइप है, तो ये सब हम सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो पॉज करके देखना, आंसर विल बी डी। मैं भी इसकी क्रेडिट क्लेम करता हूँ क्योंकि मैंने ये सब अपने पिलर फाइव इंफ्रास्ट्रक्चर वाले हैंडआउट में दिया है। अब कहिए एनसीईआरटी में है ना, तो तुम देख के क्या तुमने कल्याण करे, वो इसलिए बहुत सारे लोग बात समझते नहीं है, याद नहीं रखते, देखते नहीं किताबें। तो जो कोचिंग लेके बैठा है उसकी तो जिम्मेदारी बनती है भाई कम से कम ये तो देखना ही है। तो देयरफॉर माई पिलर फाइव इंफ्रास्ट्रक्चर का हैंडआउट है वो लंबा रहता है क्योंकि उसमें बहुत सारे फैक्ट्स रहते हैं। कुछ लोग कहते हैं अननेसेसरी लंबा है भाई, बहुत सारी एग्जाम में काम आता है।
आईएएस तो समझो यार हज़ार लोग की नौकरी लगने वाली है, तो बाकी जितने लोग हुए उनका कुछ तो कल्याण हो सके, तो ऐसा दस बीस टका एक्स्ट्रा तो होना चाहिए कि नहीं मटीरियल। और आईएएस में भी ऐसा कोई स्टैम्प पेपर पे नहीं है कि नहीं पूछेंगे जनरल नॉलेज। पिछले दो साल में आप देखो आईएएस की प्रीलिम के अंदर ग्रीनफील्ड पॉट्स एंड ऐसे ऐसे प्राइवेट सेक्टर का लार्जेस्ट पॉट कौन सा, सब वो जनरल नॉलेज तो पूछ ही रहे हैं, so you have to prepare. आगे बढ़ते हैं। फिर इन्होंने एक पूछा, वीडियो पॉज करके ऑप्शन देखना, थ्री टू वन। बात ऐसी है कि सागर मंथन है वो मरीन ट्रांसपोर्ट के बारे में एक पोर्टल है, उससे मछलियों को ज़्यादा पकड़ेंगे वो उसका ऑब्जेक्टिव नहीं है, तो रॉन्ग हो जाता है। और हमको पूछा है कि रॉन्ग स्टेटमेंट फाइंड करो। ये मैंने नहीं पढ़ा था, ये ईयरबुक के अंदर भी दिया एक जगह पर, पर इतना याद रखना मुश्किल है। ये प्रश्न जो पूछा इसमें कुछ ऑप्शन ऐसे हैं जो 2023 में चर्चा में थे, जैसे कोस्टा सेरेना वो भारत का पहला इंटरनेशनल क्रूज लाइनर है, वो नवंबर 2023 में कुछ समाचार आए थे जो अभी पूछे, तो लगभग एक साल जितना पुराना भी वो लोग पूछ रहे हैं। तो हल्के में मतलब पहले सीडीएस में ऐसा था कि छः आठ महीने तक का याद करके जाओ तो काम हो जाता था, इतना पुराना नहीं पूछ रहे थे। So now paper is getting tough. फिर ये पूछा कि जून 2024 में भारत ने एमओयू यूएसए के साथ साइन किया कि रेलवे का उत्सर्जन कम करेंगे, तो वो टारगेट है 2030 तक कम करेंगे। ये मैंने नहीं पढ़ा था क्योंकि आप समझो मेरा लास्ट कोर्स है प्रीलिम का, वो मई 2024 में ख़त्म हो गया और ये जून का करंट अफेयर्स तो स्वाभाविक नहीं था, पर मैं कबूल करता हूँ। हालांकि अब जो नया आएगा पीसीबी ट्वेल्व जो चल रहा है पंद्रह अगस्त से, जिसमें अभी हम लोग पिलर वन के अंदर हैं और ये पिलर फाइव का टॉपिक है, तो तब तक तो मैं अपडेट करूँगा ये सब देख के। फिर ये वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम में वीडियो पोस्ट करके देखो। ये क्वेश्चन पिछली सी ए पी एफ इसके पहले जो मैंने वीडियो बना उसमें भी पूछा है। खैर इसके अंदर मणिपुर लिस्ट में नहीं है तो वो रॉन्ग हो जाएगा, बराबर। उसी तरह उत्तर प्रदेश भी लिस्ट में वो भी रॉन्ग हो जाएगा। और ये 2021 में नहीं 2023 में लॉन्च होती ये भी रॉन्ग हो जाएगा। तो answer will be only one is correct, it is a centrally sponsored scheme. केंद्र द्वारा प्रायोजित योजना, मतलब यूनियन ने भी पैसा देना होगा और स्टेट ने भी पैसा देना होगा। सो आंसर will be ये। ये भी मैंने कवर किया है हैंडआउट के अंदर, एटलीस्ट फिफ्टी फिफ्टी एलिमिनेशन तो हो सकता है क्योंकि स्टेट की लिस्ट नहीं है। ये जो वाइब्रेंट विलेज है ये टॉपिक की तकलीफ क्या है, 2023 में ये एकदम लास्ट में मान लो नवंबर के आसपास उसको क्रियान्वित किया गया, इंप्लीमेंट किया गया। तो इंडिया ईयरबुक उन्होंने जो बनाई होगी क्या उससे पहले ही छापना शुरू कर दिया होगा या ड्राफ्ट करना शुरू, तो उधर भी उसकी डिटेल नहीं है। 2024 का है उसमें भी खास डिटेल नहीं है। तो देखिए बात के वाइब्रेंट विलेज मेरे ख्याल से नवंबर 2023 के अंदर बना, तो इंडिया 2023 आई वो मोस्टली फरवरी तक उन्होंने छाप दी होगी, और इंडिया 2024 आई तो समझो वो अगर फरवरी 2024 में छाप रहे हैं तो नवंबर तक का उन्होंने देखा नहीं होगा या छूट गया होगा, ज़्यादा डिटेल नहीं है जिससे हम ये सॉल्व कर सकें।
फिर एक टॉपिक है जो मैंने इतना डिटेल में नहीं पढ़ा था, national investment and infrastructure fund. इस टॉपिक की तकलीफ क्या है कि 2023 की ईयर बुक में दिया है, 2024 की ईयर बुक में दिया है, पर कॉम्प्रेस करके दिया है, तो जो फैक्ट्स पूछे तीन जात के ये कौन से फंड चलाता है वो उधर है नहीं। तो, तो मतलब ये तकलीफ एक हो रही है। जैसा नई एनसीईआरटी और पुरानी एनसीईआरटी के एक ज़माने में कंट्रोवर्सी चलती थी कि कुछ सवाल पुरानी एनसीईआरटी से सॉल्व हो सके, नई वाली से नहीं, ऐसा ही अब हो रहा है कि पुरानी वाली ईयर बुक में से हो रहा है, नए वाले में से नहीं हो रहा है। खैर ये जो है national investment and infrastructure fund, ये तीन फंड मैनेज करता है, master fund, fund of funds and strategic opportunity. तो पूछा कौन सा नहीं करता है, तो ऑप्शन डी होगा global investment fund. Video pause करके देखना। अब आते हैं ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट और उसके बाद आखिरी होगा माइक्रो इकोनॉमिक्स। कुछ तो आसान सवाल थे कि पीएम जनमन स्कीम तो वो शेड्यूल ट्राइब के लिए है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। वीडियो पॉज करके देखना और ये लेक्चर हैंडआउट में कवर किया था। फिर एक आसान पूछा कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में क्या काउंट करते हैं, life expectancy, expected years of schooling, mean years of schooling and per capita income, या हम कहें healthy life, knowledge and standard of living. तो पूछा कौन सा नहीं कवर करते, तो जवाब है मॉर्टालिटी रेट नहीं कवर करते। तो ये भी लेक्चर हैंडआउट में सब हमने किया था। अब थोड़ा डिफिकल्ट और ट्रिकी आता है। ऐसा पूछा कि ये जो लेटेस्ट यूएनडीपी का ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स आया उसमें ब्रिक्स देशों को आप इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करो। अब एक तो हो सकता है कि आप सारे रैंक याद करके जाओ, या दूसरा हो सकता है आप थोड़ा लॉजिक लगाएं। तो हमेशा रशिया चाइना से थोड़ा आगे होगा, क्योंकि चाइना में आबादी ज़्यादा है, इसलिए क्या होगा फिर गरीबी और वो सब प्रपोर्शन बढ़ जाते हैं। भारत ब्रिक्स देशों में सबसे पीछे होगा। तो पैटर्न ऐसा होना चाहिए कि भारत हमको समझो इंक्रीजिंग ऑर्डर में, मतलब ऐसे ऐसे करना है, तो पहले भारत हो, रशिया एकदम टॉप में हो, मतलब वो पांचवा नंबर, चाइना जो है वो रशिया से थोड़ा पीछे होना चाहिए, मतलब वो चार नंबर पे होना चाहिए, मतलब उल्टी इंक्रीजिंग ऑर्डर में हमको करना है। तो ये सब आप मिलाएं तो ये जवाब बनता है ए। हालांकि मैंने ब्रिक्स के सारे देश के रैंक नहीं दिए थे तो मैं इसकी कोई क्रेडिट क्लेम नहीं करता। फिर एक पूछा निष्ठा क्या है, तो वो टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम है, ये तो हैंडआउट के अंदर कवर किया। ये जो छठा हैंडआउट है मेरा, जिसके अंदर ये सब हेल्थ एजुकेशन की स्कीम है, इसमें भी बहुत सारी ऐसी एक एक लाइन की स्कीम दी है, तो लोग क्रिटिसाइज करते भाई तुम बहुत ज़्यादा पढ़ाते हो, बट it is required मित्रों। ऐसा एक एक लाइन का ये सारी परीक्षाओं में वो जनरल नॉलेज पूछते हैं, और आजकल तो ऐसा ट्रेंड है कि आई ए एस प्रीलिम में भी ऐसी योजनाओं के बारे में पूछते रहते हैं, मल्टी स्टेटमेंट क्वेश्चन पूछते हैं वो भी। तो whether you like it और not, you have to study, पसंद हो कि नहीं हो आपको पढ़ना तो पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं। Pandit Deendayal Upadhyay national welfare fund, ये किसके लिए? तो जवाब है स्पोर्ट्समैन के लिए। ये मेरे मटेरियल में तो नहीं मैंने कवर किया था, पर Unacademy की तरफ से हमने जो इंडिया ईयर बुक की समरी निकाली थी उसके अंदर पेज 319 में है।
देखिए Unacademy की तरफ से अलग-अलग फ्री कंटेंट बनाए गए हैं। एक तो ईयर बुक की समरी, मेंस के टॉपिक वाइज PYQ और Prelims के टॉपिक वाइज PYQ। ये Prelims के टॉपिक वाइज PYQ Hindi और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। आप सुकून से वेबसाइट देखो, आपको मिल जाएंगे। लिंक क्या है, unacademy dot com slash content slash U P S C slash downloads. या दूसरा तरीका, गूगल पे सर्च करो Unacademy UPSC download, तो पहला लिंक मिले उधर जाओ and unlock code is mrunal.org। और भी मंथली करंट अफेयर्स पीडीएफ वगैरह उधर चलते रहता है। और 7 दिन का फ्री ट्रायल भी मैंने आपको बताया। अब आगे बढ़ते हैं एक ट्रिकी क्वेश्चन, गरीबी भारत में कैसे नापते हैं? सुरेश तेंदुलकर कमेटी बनी थी, उसने कहा कि मान लो तुम शहर में रहते हो और हज़ार रुपये भी खर्च नहीं कर पाते एक महीने में, तो you are below poverty line person. और उस हिसाब से भारत की करीब 21% आबादी बीपीएल थी 2011 में। उसके बाद नीति आयोग आया, उसने मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स निकाला, उस हिसाब से गरीब है वगैरह, कम गरीब है, वो सब चला। बीच में एक रंगराजन कमेटी बनी थी, उसने थोड़ी मेथड अलग सजेस्ट करी और उसके हिसाब से अगर गिनने जाए तो 30% लोग भारत के गरीब थे। तो स्वाभाविक सरकार को मज़ा नहीं आएगा तो कहें तुम्हारी रिपोर्ट एक तरफ रखते हैं, हम सुरेश तेंदुलकर या नीति आयोग की रिपोर्ट के हिसाब से चलेंगे। तो ये कमेटी समझो इतनी फेमस थी नहीं 2014 और उसके पहले वो चर्चा में कंट्रोवर्सी में रहा था। तो 2014 से 24 10 साल हो गए। तो इकोनॉमी की आप किताबें भी देखें उसमें भी इतना डिटेल में नहीं है। मैंने भी हैंडआउट में 2-3 लाइन में बताया कि हाँ ऐसा कुछ हुआ था। इन्होंने क्या किया, उसकी पूरी मेथोडोलॉजी पूछी है कि रंगराजन कमेटी ने जो क्या कंपोनेंट बताए थे, तो मुझे भी नहीं पते थे इतने सारे कंपोनेंट थे। ये तो पूछा तो अभी मैं सर्च करने बैठा। बात ऐसी है कि रंगराजन कमेटी ने कहा कि देखो जो भी एक आदमी या एक परिवार, मान लो 5 लोगों का एक परिवार है, फैमिली ऑफ 5, और वो महीने में 4000 रुपये भी खर्च नहीं कर सके तो हम उसको बिलो पॉवर्टी लाइन गिनेंगे। लेकिन ये 4000 का आंकड़ा वो लाया कैसे? उसके दो कंपोनेंट थे। एक नॉर्मेटिव डिटरमाइंड, मतलब जो नॉर्म्स, जैसे आदमी को दिन में कितना कैलोरी चाहिए, तो Indian Council of Medical Research ने कुछ बोला होगा 2400 चाहिए, 900 चाहिए, तो वो नॉर्म हुआ। तो नॉर्म के हिसाब से इतना इतना होना चाहिए, तो नॉर्मेटिव कंपोनेंट। उसमें एक तो था फूड, कि इतनी कैलोरी का खाना के लिए कितना खर्चा करना पड़ेगा। फिर दूसरा उसने बोला ऐसे नॉर्मेटिव कंपोनेंट में क्लोथिंग, हाउस रेंट, कन्वेयंस मतलब ट्रांसपोर्ट का, पेट्रोल डीजल का खर्चा, एजुकेशन। अब ये जो 2 से लेके 5 है उसको आप क्या कहेंगे, नॉन फूड आइटम्स हैं, करेक्ट, और एसेंशियल आइटम्स हैं। तो ये जो नॉन फूड एसेंशियल आइटम है वो भी क्या नॉर्मेटिव डिटरमाइंड है। और दूसरा कंपोनेंट था ये 4000 की रकम है, मान लो कि 3000 रुपये इसके गिने होंगे और 1000 गिना होगा बिहेवियरली डिटरमाइंड, कि आप अपनी इच्छा और आदतों के हिसाब से भी तो कुछ और करते होंगे कि मुझे रोज का 5 पड़ी की विमल चाहिए, doesn't matter if I get cancer और नॉट, क्योंकि फिल्म स्टार प्रमोट कर रहा है जो जिसका मैं फैन हूँ, तो वो सब क्या है, अदर नॉन फूड एक्सपेंसेस।
तो अदर नॉन फूड एक्सपेंसेस उसका बिहेवियरली डिटरमाइंड कुछ कंपोनेंट होगा कि हज़ार रुपये महीने में उसके खर्च होने चाहिए, तो ये सब की मदद से उसने बनाया। अब ये भी मुझे नहीं पता थे, 2014 का पीआईबी आर्टिकल पढ़ो आप, प्रेस इन्फॉर्मेशन भी, तब जाके सॉल्व हो। खैर तो उस हिसाब से इसका जवाब बनता है ऑल थ्री आर करेक्ट। हो सकता है अभी भी मेरी इंटरप्रिटेशन इसमें गलत हो रही हो, पर इतनी उम्मीद है ही नहीं कि कोई करके जाए और कोई याद करके जाए, और वो भी सीडीएस जैसी परीक्षा में जो कि मिलिट्री के ऑफिसर को बना दे, इतनी पंचायत का क्या करना है। एनीवेज आगे बढ़ते हैं। ये जो सीडीएस है इसके अंदर कुछ ईयरबुक टाइप इंफॉर्मेशन के नाम पे मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट पूछते हैं। मेरी कोशिश रहती है कि लोगों की मजदूरी हमेशा कम हो, तो ये अलग-अलग मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट मेरे हैंडआउट के अलग-अलग पिलर्स में होते हैं। जैसे कि फाइनेंस मिनिस्ट्री क्या काम करती है, पिलर टू बजट में होगा। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स क्या काम करती है, तो वो शेयर मार्केट और कंपनी अफेयर के साथ पिलर वन सी में होता है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट का सब डिटेल्स वो सब कॉमर्स मिनिस्ट्री के हाथ में आता है, तो पिलर थ्री में हम उसके बारे में भी जान लेते हैं। करते करते हम अंतिम सिक्स पिलर में पहुंचे तो गुड गवर्नेंस, सस्टेनेबल डेवलपमेंट ये भी सब होगा। तो उसके साथ बहुत सारी ट्रेनिंग अकेडमीज जैसे लबासना वगैरह वगैरह हम देखते हैं। पर मैं मेजर वाली ही कवर करूंगा, बहुत छोटी छोटी तो हम करेंगे नहीं कि कस्टम एक्साइज की कहाँ पर है, ऑडिट अकाउंट की कहाँ पर है वगैरह। तो ऐसा मैच द फॉलोइंग उन्होंने पूछा, इसका जो भी जवाब तो इंटरनेट से सर्च करके डाला है। इंटरेस्टिंगली चैट जीपीटी को पूछा तो उसका भी जवाब गलत ही देता है। तो चैट जीपीटी तो समझो भगवान मालिक है। आखिरी पिलर माइक्रो इकोनॉमिक्स। मैं पहले भी बार बार बता चुका हूँ कि ये जो माइक्रो इकोनॉमिक्स नाम का विषय है, आईएएस में खास पूछते नहीं, पिछले तेरह साल में मुश्किल से दो सवाल आए हैं। हालांकि UPSC की अन्य परीक्षा जैसे CDS, CAPF, engineering service exam, उसमें बार बार पूछते हैं, तो वो तैयारी करें तो आपको करके जाना चाहिए। मैं जिम्मेदारी से भाग नहीं रहा। माइक्रो इकोनॉमिक्स मैंने पढ़ा है, करीब बीस पच्चीस पेज का हैंडआउट होगा, पाँच घंटे की लेक्चर से, वो भी आप फ्री में देख सकते हैं। ये जो अभी सात दिन का अनलॉक ऑफर है, पर वो क्या रिकॉर्डेड है, वो मैं लाइव नहीं पढ़ा था। दो हज़ार तेईस का रिकॉर्डेड कोर्स है, मेरी प्रोफाइल पे सर्च करो मिल जाएगा। अब खैर दो प्रश्न पूछे, उसको थोड़ा समझते हैं, और अभी जो भी थोड़ा मेरे पास फ्री टाइम है तो एक बार फिर से याद कर लेते हैं। मान लीजिए आपके पास दो प्रोडक्ट है, चाय है और कॉफ़ी है। इन दोनों को हम बोल सकते हैं दे आर सब्सटीट्यूट्स, कि चाय नहीं पी तो कॉफ़ी पी सकते हैं। तो item A and item B. अब आप सोचो कि अगर जो आइटम ए यानी कि चाय का भाव बढ़ता है तो स्वाभाविक है जो भी चीज़ का भाव बढ़ता है उसकी डिमांड यानी मांग कम होगी, तो करेक्ट है। साथ ही साथ मान लीजिए कि कॉफ़ी का प्राइस अगर अनचेंज्ड हो, कॉफ़ी पहले के भाव पे ही मिलती हो, तो हो सकता है पब्लिक शिफ्ट कर जाएगी कि अब से चाय नहीं हम तो कॉफ़ी पियेंगे, तो कॉफ़ी की डिमांड बढ़ सकती है। Why? Because these are substitutes. तो हम ये छाती ठोक के बोल सकते हैं कि क्योंकि हमको दोनों वस्तुओं का नाम पता है, उनका आपस में रिश्ता पता है, we know what is item A and what is item B, we know what is their inter relation, they are substitutes of each other. तो हम we can claim this कि price of item A increases then price of demand of item B will increase provided that item B का भाव चेंज ना हुआ। दूसरा एग्जाम्पल, मान लीजिए आइटम ए और आइटम बी का नाम बदल के मैं अब रखता हूँ पेट्रोल और कार। तो अगर जो पेट्रोल का प्राइस बढ़ेगा, आइटम ए का प्राइस बढ़ेगा, तो स्वाभाविक है पेट्रोल की डिमांड कम होगी क्योंकि वो महंगा हो गया। तो साथ ही साथ आप पाएंगे कि कार की भी डिमांड कम हो जाएगी क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री प्रोडक्ट हैं, जैसे ब्रेड और butter, tea and sugar and this fuel and car. तो क्योंकि ये, ये आपस में कॉम्प्लीमेंट करते हैं, एक दूसरे के पूरक हैं, तो एक का प्राइस बढ़ेगा तो उसकी तो डिमांड डाउन होगी, सामने दूसरे प्रोडक्ट की भी, कॉम्प्लीमेंट्री प्रोडक्ट की भी डिमांड डाउन होगी। अब क्या, हाँ बराबर, ये तो कॉमन सेंस की बात है। अब आप समझो अगर मैं आइटम ए और आइटम बी का नाम आपको ना बताऊं, बस दो बॉक्स रख दूं क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन मार्क, तो आप इनका आपस में रिलेशन बोल नहीं सकते छाती ठोक के। तो फिर आप ये भी नहीं बोल सकते कि अगर आइटम ए का भाव बढ़ेगा, आप इतना ही बोल सकते हैं हाँ आइटम ए की डिमांड बढ़े, क्योंकि जो भी चीज़ का प्राइस बढ़ता है डिमांड कम होती। But you can not say with confidence what will happen to the demand of item B for two reason. एक तो आइटम बी का आपको नाम नहीं पता, और दूसरा कि आइटम बी का ए के साथ क्या रिलेशन है, कॉम्प्लीमेंट्री है, सब्सटीट्यूट है, नो रिलेशन है, हम, हम जानते नहीं। So we it can not be determined. बस तो ये चीज़ें हम पढ़ चुके हैं, माइक्रो इकोनॉमिक्स का मेरा रिकॉर्डेड क्लास है, सात दिन के फ्री ट्रायल में देख लेना। अब इधर से एक प्रश्न पूछा, वीडियो पॉज करके देखना आसान है। ओके, तो ये जो मैंने आपको बताया वही उसमें बात है। इतना तो हम पढ़ के जाते हैं। ऐसी कुल मिला के समझो मैंने पाँच घंटे के वो लेक्चर लिए हैं, बीस पच्चीस पेज का हैंड आउट है। वो, वो भी पच्चीस पेज तो कैसे होंगे कि समझो पाँच पेज भर के तो PYQ दिए होंगे ताकि आपको पता चले ऐसा ऐसा भी पूछते हैं। बियॉन्ड दिस क्लास ट्वेल्व की माइक्रो इकोनॉमिक्स में बहुत सारी एडवांस चीज़ें दी हैं जो मैंने नहीं पढ़े। अब जैसे परफेक्ट कंपटीशन के दौरान तीन कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए, उसका ये ग्राफ है, उस हिसाब से marginal cost, average cost, total cost इतना इतना होना चाहिए। भाई हम कर नहीं सकते दो कारण से, एक तो आईएएस में तो पूछते नहीं, और सीडीएस वगैरह में भी पूछे तो समझो दो सवाल पूछते हैं ना, तो एक ईजी होता है और एक टफ होता है, तो इस पर क्यों इतना लेफ्ट राइट करना है, तो कितने घंटे की पढ़ाई मांगेगा। तो दूसरा प्रश्न थोड़ा ऐसा ट्रिकी था कि परफेक्ट कंपटीशन में फर्म का इक्विलिब्रियम में ग्राफ क्या होंगे, ए बी सी डी, और आपको रॉन्ग जाना था, ये मैंने नहीं पढ़ा है, इसका क्या जवाब होगा मुझे नहीं मालूम। मैंने चैट जीपीटी को बोला, चैट जीपीटी ने बोला डी जवाब होना चाहिए, और इसको भी मैं क्रॉस चेक नहीं करूंगा क्योंकि क्रॉस चेक करने का मतलब है बीस पेज का एनसीईआरटी का चैप्टर पढ़ो तो उसका कोई फ़ायदा है नहीं, क्योंकि अपनी एग्जाम में मैंने आपको बताया पुअर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट।
So will not waste time. खैर, तो कुल मिलाकर ऐसे 25 question economy, government scheme, organisation, international organisation related to something with economy, 15 question अपने नोट लेक्चर से सॉल्व हो सकते हैं, दो में फिफ्टी फिफ्टी एलिमिनेट कर सकते हैं, आठ ऐसे हैं जो अपने में कवर नहीं हुए थे, so that I show as accountability. बाकी सात दिन का फ्री ट्रायल है, तो आप ये सब कुछ पेड लेक्चर्स, नोट, पीपीटी वगैरह सब देख सकते हैं, link is in the description. और मैंने आपको बताया कैसे वो हैंड आउट और मटेरियल भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, और कैसे Unacademy का नेटफ्लिक्स मॉडल है कि एक ही चीज़ के अंदर हिंदी, इंग्लिश, बायलैंग्वेज बैचेस सारे अनलॉक हो जाते हैं, उसके सारे टीचर के कोर्स नए पुराने आप देख सकते हैं। तो फ़ायदा उठाइए, सात दिनों के भीतर आपको जो जो आपके वीक एरियाज़ हैं जिसको आप कवर करना चाहते हैं वो सब आप उसे देखिए। All the best to all of you, let's crack it. और हाँ, इसके बाद बाकी भी जो सब्जेक्ट है जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, पॉलिटी, इनके भी हमारे जो बेस्ट एजुकेटर्स हैं वो वीडियो ऐसे बनाएंगे, तो उसको भी आप मिस ना करें। तो Unacademy का ये अनस्टॉपेबल चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Let's crack it.
Unacademy. Let's crack it.